नमस्कार दोस्तों मैं हूं राजीब और आप देख रहे हैं अमानत signalingedy दोस्तो आज हम जानकारी UP करेंगे की पूराने खेसरा नंबर को नए खेसरा नंबर में कैसे बनाया और यह कब बनता है तो दोस्तों इसी को जानेगा और जानेश पर आपमाड़ चैनल पुर नाए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एकन प्रेस कर दिए क्योंकि जमिन संबंदित नारेजबल विलियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं शरिया जाने का रिक्राप्ट करते हैं तो दोस्तों खैसरा नंबर को लेकर बात है कि मान लिजए पूर्व का जो सर्वे हो चुका है उस समय जो खतियान बज़ो नक्सा बना थो उस नक्सा में जो खैसरा नंबर दिया गया है। तो वह चल रहा है लेकिन अब वह बदलता कब है चेंज कब होता है तो मान लिजे कि अभी परजन टाइम में मतलब यूं कहे तो अभी सर्वे पूरा नहीं हुआ है और इस से पहले जो सर्वे हो चुका है तो उसका जो मानचित्र है जो खेसरा नंबर है उस खेसरा में हो सकता है किसी खेसरा में एक ही व्यक्ति जमिन खरीदे हो पूरा जमी पूरा खेसरा का किसी खेसरा में ये हो सकता है कि दो व्यक्ति या फिर दो से अधिक व्यक्ति भी जमिन खरीदे हो सकते हैं तो जब survey किया जाएगा, तो survey में क्या होगा, कि जिस खेसरा को एक वेक्ति खड़ीदे हैं, हो सकता है, वाह, पूरा का पूरा खेसरा उनीका है, तो same रह सकता है, लेकिन same तब रहेगा, जब वाह, पहला plot होगा, ठेके, लेकिन यदि वो भी बीच में आते हैं, तो उनका भी खेसरा नमबर चेंज हो सकता है आप बात करते हैं चेंज क्यों होता है तो इसके विशे में अभी मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था कि कोई खेसरा है उसमें हो सकता है दो या दो से अधिक व्यक्ति जमिन खड़ी दे हो तो सर्वे जब होगा तो उनका अलग अपना पार् बदलता है पूराना खेसरा नमबर जो रहता है वह बदलकर नए खेसरा में तबदिल हो जाता है और यह सर्वे के समय होता है तो दोस्तों अमीद करता हूं समझ गया होंगा अगर समझ में आगा तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले मिलते हैं एक्ष्प्रिक्स तब तक के लिए लिए ठाइब